आत्मिक परिपक्वता में हमें बढ़ना, हमें मैच्योर होना है। हालेलुया। वो ऐसी सिचुएशन के अंदर में है, वो पतरस उनको बोल रहा है परिपक्व हो जाओ, मैच्योर हो जाओ। हालेलुया। स्पिरिचुअली एक्टिव हो जाओ, मैच्योर हो जाओ। परिपक्व हमें होना है अपनी आत्मिक जिंदगी में, ताकि हम आने वाले संघर्षों में और वर्तमान के संघर्षों में आ, खड़े रह सके और इसका सामना कर सके और प्रभु की महिमा हम कर सके। हालेलुया। आत्मिक परिपक्वता में हमें बढ़ना है। एक का तेरह वचन में इस प्रकार कहता है, अतः कार्य करने के लिए अपनी बुद्धि की कमर कसकर आत्मा में संयमित हो जाओ, अपनी पूरी आशा उस अनुग्रह पर रखो जो तुम्हें यीशु मसीह के प्रकट होने पर दिया जाने वाला है। हालेलुया। हमें आत्मिक परिपक्वता में बढ़ना है, लेकिन आत्मिक परिपक्वता में बढ़ने के लिए हमारी कौन सी चीज मदद करेगी? हमें प्रभु यीशु मसीह के आगमन पर अपनी आशा को स्थापित करना है। प्रभु यीशु मसीह के आगमन पर जब वो दोबारा इस संसार में आएंगे, उसके ऊपर हमें अपनी आशा को स्थापित करना है। हालेलुया। हमें अपने ध्यान को, अपने मन को, अपने हृदय को उस ओर लगा के रखना है। हालेलुया। भविष्य में जो अनुग्रह हमें मिलने वाला है वो कौन सा है? यीशु मसीह का दूसरा आगमन। हमें प्रभु के दूसरे आगमन पर अपनी आशा को स्थापित करना है और ये चीज हमें आत्मिक रीति से परिपक्व करेगी। परिपक्व कैसे करेगी? भविष्य में प्रभु यीशु मसीह जिसका अनुग्रह मुझ पर हुआ है, जिसके द्वारा मैं चुना गया हूं, जिसके द्वारा मैं बचाया गया हूं, जिसके द्वारा मैं अलग किया गया हूं, जो मेरी रक्षा कर रहा है, जो भविष्य में मुझे मिरास देने वाला है, एक विरासत देने वाला है, उस प्रभु यीशु मसीह का आगमन भविष्य में होने वाला है। वो प्रभु भविष्य में इस संसार के अंदर दोबारा आने वाला है। हालेलुया। प्रभु यीशु मसीह ने क्या कहा था जब वो स्वर्गारोहण हुआ? स्वर्गारोहण के बाद में स्वर्गदूतों ने क्या कहा? तुम खड़े खड़े क्या देख रहे हो? जिस प्रकार यीशु मसीह स्वर्ग में गए हैं, उसी प्रकार वो वापस फिर से लौटेंगे। जो प्रभु जिसने हमें चुना है, जिसका अनुग्रह हम पर हुआ है, वो वापस इस संसार में आने वाला है। हालेलुया। हम उसके इंतजार में जिए, हम अपने इंत, उसके इंतजार में अपने मन को हम लगाएं। जब हम इस ओर हम अपने ध्यान को लगाएंगे कि वो प्रभु आने वाला है, जिसका अनुग्रह हुआ है, और वो हमारा न्याय भी करेगा, हालेलुया, तब हमारे जीवनों में आत्मिक परिपक्वता को ये चीज लेकर आएगी।
तब हम आत्मिक रीति से परिपक्व हो जाएँगे, क्योंकि हम भविष्य में होने वाले, अ, जो चीज़ें हैं उनके प्रकाश में अपने जीवन को जिएंगे। जो भविष्य में होने वाला है उसकी तैयारी हम आज से ही करेंगे। प्रभु यीशु मसीह से मेरा मिलन होने वाला है, प्रभु यीशु मसीह मुझे लेने वाले, लेने के लिए आने वाले हैं, इसकी तैयारी हम आज से ही करना शुरू करेंगे। हालेलुया। और जब हम उस दिन की तैयारी करते हैं, उसके इंतजार में जब हम अपने जीवन को जीते हैं, हालेलुया, हम दिन प्रतिदिन परिपक्व होते जाते हैं, हम मैच्योर होते जाते हैं, क्योंकि हम अपने जीवन को एक साधारण व्यक्ति के जैसे नहीं जिएंगे, हम उस प्रकाश में अपने जीवन को जिएंगे। प्रभु ने मुझे चुना है, अलग किया है, मुझे शुद्ध किया है और वो मुझे फिर से लेने के लिए इस दुनिया में आने वाला है। इस प्रकाश में, अनंतता के प्रकाश में हम अपने जीवन को जीना शुरू करेंगे। अनंतता के प्रकाश में हम अपने जीवन को जिएंगे। और ये हालेलुया, ये बात, ये चीज़, ये सोच, ये विचार, ये कदम हमारी सहायता करेगा आत्मिक परिपक्वता में बढ़ने के लिए। जब हम प्रभु के आगमन के इंतजार में, उसके आगमन को ध्यान में रखते हुए अपने जीवन को जिएंगे, हम परिपक्व होते जाएँगे। हालेलुया। तो पतरस क्या कह रहा है कि अपनी आशा यीशु मसीह के आगमन के ऊपर स्थापित करो। जो तुम्हारे चारों ओर हो रहा है उसकी ओर ध्यान मत दो, वो लुप्त हो जाएगा। तुम उस ओर ध्यान दो। भविष्य में एक महान घटना होने वाली है, भविष्य में एक महान कार्य होने वाला है। यीशु मसीह तुम्हें उन सबको जो, अ, जो जिसको उन्होंने चुना है, वो उन सबको इस संसार से लेके जाने वाला है। हालेलुया। इस ओर हम अपने ध्यान को लगाएँ। उस ओर पतरस कह रहा है कि तुम लोग अपने ध्यान को लगाओ। हालेलुया। लेकिन, आ, ये करने के लिए ये, ये अपने आप नहीं हो जाएगा, हमें एक संकल्प लेने की ज़रूरत है। जब हम तैयारी करेंगे तो वो तैयारी ऐसे ही नहीं हो जाएगी ना, हमें कुछ, हमें संकल्प लेना, हमें करना है परिपक्व होने के लिए। अगर हमें मैच्योर होना है, आत्मिक परिपक्वता में बढ़ना है, तो हम क्या करें, कैसे करना होगा हमें? तेरह पढ़िए। अतः कार्य करने के लिए अपनी बुद्धि की कमर कसकर आत्मा में संयमित हो जाओ। हालेलुया। अगर हमें अनंतता के प्रकाश में अपने जीवन को जीना है उस सोच और उस विश्वास के साथ मेरा प्रभु मुझे लेने के लिए इस दुनिया में आएगा, न्याय भी करेगा। उस विचार, उस सोच, उस विश्वास के अंतर्गत जीने के लिए मुझे अपने आप को तैयार करना पड़ेगा। कैसे तैयार करना पड़ेगा? कार्य करने के लिए अपनी बुद्धि की कमर कस कर आत्मा में संयमित हो जाओ। बुद्धि की कमर कसने का क्या अभिप्राय है यहाँ पर? जब पतरस के समय पर, मतलब उस, उस समय में वो लोग एक चोगा पहनते थे, मतलब वो एक ही सिंगल कपड़े से बना होता था ऊपर से लेके नीचे तक। और उनको कुछ, अगर कुछ काम करना है तो वो क्या करते थे, वो इधर से उठाया इधर टंगा लिया और इधर से उठाया इधर टंगा लिया। अब वो क्या कर सकते हैं, अब आसानी से वो लोग काम कर सकते हैं, है ना। बहनें भी जब कुछ काम करती हैं, साड़ी पहन के रहती हैं, तो वो क्या करती हैं, थोड़ा सा ऊपर कर लेती है ताकि काम करने में आसानी हो जाए। वो किस चीज़ को दिखाता है? तैयारी को दिखाता है। भाई लोग जो कुछ काम करना होता है वो क्या करते हैं, सीधा अपना अपने स्लीव्स को ऊपर करते हैं। ये तैयारी को दिखा रहा है कि हम अपने आप को तैयार कर रहे हैं। हालेलुया। सेम चीज हमें अपने बुद्धि के साथ में करना है। हमें अपनी बुद्धि को तैयार करना है परिपक्वता के लिए, परिपक्व होने के लिए, आत्मिक रीति से मैच्योर होने के लिए हमें अपनी बुद्धि को तैयार करने की जरूरत है। बिना तैयारी के आत्मिक परिपक्वता नहीं आती। क्या हम तैयारी कर रहे हैं? जैसा जीवन जीने की अपेक्षा परमेश्वर हमसे करते हैं, अगर हमें वैसा बनना है भविष्य में तो हमें उसकी तैयारी करनी पड़ेगी। और कहता है, आत्मा बुद्धि की कमर कसकर आत्मा में संयमित हो जाओ। अपने जीवन को गंभीरता के साथ में देखना, अपनी जिंदगी को गंभीरता के साथ में देखना, अपने जीवन को एक ढीले ढाले स्वभाव के साथ में नहीं जीना, बल्कि अपने जीवन को गंभीरता के साथ में देखना है। अपने आप को दिन प्रतिदिन चेक करते रहना है, कैसा जीवन मैं जी रहा हूं। अपने आप को संयमित होने का मतलब है अपने आप को नियंत्रित करना है, काबू करना है, अपनी बुद्धि को कसना है, अपनी आत्मा में संयमित हो जाना, अपने आप को कंट्रोल करना, अपनी बुद्धि अपने मन को कंट्रोल करना है। तब हम आत्मिक रीति से परिपक्व हो पाएंगे। परिपक्वता के लिए ये तैयारी करना जरूरी है। हालेलुया। तो संयमित होने का मतलब है, बुद्धि की कमर कसने का मतलब है कि अपने ढीली सोच वाले जीवन से अपने आप को बचाना, ढीले ढाले जीवन से निकलकर परिपक्वता की ओर बढ़ना, अपने ढीले जीवन से निक-, बाहर निकलना, ये मतलब है अपने, आ, आत्मा में संयमित होने का। ढीला ढाला जीवन परमेश्वर के सम्मुख ग्रहण योग्य नहीं है। ढीला ढाला जीवन परमेश्वर के सम्मुख ग्रहण योग्य नहीं है। हमें परिपक्व होना है। अगर हमें आत्मा में और परिपक्व होना है तो हमें ढीले ढाले जीवन से बाहर निकलना होगा, अपनी आत्मा को संयमित करना होगा, अपने आप को कंट्रोल, काबू करना होगा, तब हम परिपक्व हो पाएंगे। ये तैयारी है परिपक्व होने के लिए, आत्मिक परिपक्वता में बढ़ने के लिए। नियंत्रित करना, खुद को काबू करना। जो कुछ आज हम अपने जीवन में कर रहे हैं, क्या हम, आ, क्या आप, आप सोच सकते हैं या देख सकते हैं, क्या परमेश्वर उससे खुश है जैसा जीवन वर्तमान में हम जी रहे हैं? कैसा है हमारा जीवन? क्या हम आत्मिक परिपक्वता की ओर जा रहे हैं या एक ढीला ढाला जीवन हम जी रहे हैं? परिपक्व होने के लिए तैयारी करनी पड़ेगी, आत्मा की बुद्धि की कमर कसनी पड़ेगी, यानी कि तैयारी करनी पड़ेगी। बुद्धि को बाकी चीजों से मोड़कर परमेश्वर की ओर हमें लगाना पड़ेगा और अपने आप को नियंत्रित करना पड़ेगा, काबू करना पड़ेगा। ये हो नहीं पाता है हमसे, बहुत मुश्किल हमें लगता है। खुद की ताकत से ये संभव नहीं है। हम बढ़ना चाहते हैं, कौन-कौन बढ़ना चाहते हैं? आत्मिक परिपक्वता में कौन-कौन बढ़ना चाहते हैं? सब बढ़ना चाहते हैं। सब लोगों, बहुत सारे लोगों की ये प्रार्थना भी होती है जो मुझे थोड़ी विचित्र लगती है। प्रार्थना कर सकते हैं, कोई बुरी बात नहीं, करनी चाहिए। मुझे थोड़ी विचित्र लगती है। कौन सी प्रार्थना? प्रार्थना कीजिए कि मैं आत्मिक जीवन में परिपक्व हो जाऊं, मैं आत्मिक जीवन में उन्नति करने पाऊं। प्रार्थना ठीक है, प्रार्थना कर देते हैं उनके लिए, बट आत्मिक जीवन में परिपक्व होने के लिए आप दूसरे से प्रार्थना करवा रहे हैं, वो काफी नहीं है। धर्मी जन की प्रार्थना के प्रभाव से बहुत कुछ हो सकता है, लेकिन उस आपका प्रयास क्या है? क्या आप अपने आप को तैयार कर रहे हैं आत्मा में परिपक्व होने के लिए? हमारे प्रयास के बारे में क्या? हम सब परिपक्व होना चाहते हैं, बट क्या हम सब लोग अपने आप को तैयार कर रहे हैं? क्या हमने संकल्प लिया है आत्मिक परिपक्वता में बढ़ने के लिए? क्या हमने अपनी बुद्धि की कमर कसी है? क्या हमने, हम आत्मा में संयमित हो गए, यानी कि क्या हमने कंट्रोल किया है अपने आप को? क्या हमने नियंत्रित किया है परिपक्वता की ओर ले जाने के लिए? बाइबल तो आपको खुद ही पढ़नी पड़ेगी।
है कि नहीं? कोई आपको आके स्पेशल आपके व्यक्तिगत जीवन के लिए आपको पढ़ के नहीं सुनाएगा। भाई, अगर आपको प-, बढ़ना है, प्रभु का वचन पढ़ना पड़ेगा और उसके लिए स्टेप आपको लेना पड़ेगा। बाइबल नहीं पढ़ रहे हैं, प्रार्थना नहीं कर रहे हैं, संगति में एक ढीले ढाले स्वभाव के साथ में आ रहे हैं, जाना ही है, करना ही है, ये आपकी आत्मिक परिपक्वता की ओर बढ़ने की तैयारी को नहीं दिखाता। आत्मा के साथ, सच्चाई के साथ, एक बोझ के साथ में अपने आप को तैयार हम तभी कर पाएंगे जब आप इस सोच के साथ में मेहनत करेंगे कि मुझे परमेश्वर एक अनंत काल की विरासत के लिए तैयार कर रहा है और उसके लिए वो मुझे लेने के लिए आएगा। इस गंभीरता के साथ में जब हम संकल्प लेंगे तब हम आत्मिक परिपक्वता में बढ़ पाएंगे। हालेलुया। तो प्रभु यीशु मसीह के आगमन पर अपनी आशा को स्थापित करें। ये लोग दुख में, बहुत परेशानी में है ना, इनको वो कह रहा है कि परिपक्व हो जाओ आत्मिक रीति से, यीशु मसीह के आगमन पर अपनी आशा को स्थापित करें। और आपको पता है जब यीशु मसीह का आगमन होगा, जब प्रभु यीशु मसीह इस दुनिया में आएंगे और अपने चुने हुए लोगों को वो लेकर जाएंगे, तब आपको पता है क्या होगा? क्यों हमें उसके आगमन के ऊपर अपनी आशा को स्थापित करना है? उसके बाद कुछ अद्भुत होने वाला है। प्रकाशित वाक्य उसका 21वां अध्याय उसका 4 वचन पढ़िए। देखिए इसमें लिखा है, और वह उनकी आंखों के सब आंसू पोंछ डालेगा। जब प्रभु का आगमन होगा, जब अपने लोगों को वो उनके निर्धारित विरासत में, स्थान में, स्वर्ग में जब लेके जाएगा, हालेलुया, जो तुम्हारे आंसू हैं, तुम्हारे दुखों के कारण, सताओं के कारण, अलग-अलग बातों के कारण, इन सब को वो पोंछ डालेगा। ये होने वाला है उसके आगमन पे। हालेलुया। फिर न कोई मृत्यु रहेगी, न कोई शोक, न विलाप और न कोई पीड़ा वहां पर होगी। हालेलुया। ये सब होने वाला है जब प्रभु यीशु मसीह इस दुनिया में हमें लेने के लिए आने वाले हैं। जब वो इस दुनिया में आएगा और हमें लेके जाएगा, तब ये आशीषें हमें मिलने वाली हैं। इस संसार में दुख है, पीड़ा है, परेशानी है, लेकिन कैसे हम इस मसीह जीवन में आगे बढ़ें, कैसे हम इस मसीह जीवन में मजबूत हों? प्रभु यीशु मसीह के आगमन पर अपनी आशा को स्थापित कीजिए। अपने ध्यान, अपने मन, अपनी आत्मा को प्रभु यीशु मसीह के दूसरे आगमन की ओर लगा के रखिए। बहुत जल्द प्रभु का आगमन होगा और बहुत जल्द इन सब चीज़ों का अंत होगा। इस प्रकाश में हम अपने जीवन को जिएंगे, तब हम दुखों के मध्य में भी प्रभु, आत्मिक परिपक्वता में हम बढ़ते चले जाएंगे।
हालेलुया। दूसरी बात वो हमें सिखाता है कि पवित्र जीवन जिए। आत्मिक परिपक्वता में हमें बढ़ना है, हमें पवित्र जीवन जीने की जरूरत है। पवित्र जीवन आत्मिक परिपक्वता का चिन्ह है। हालेलुया। अगर हम आत्मिक रीति से परिपक्व हैं, आत्मा में मैच्योर हैं, तो हम, आ, एक पवित्र जीवन जिएंगे। चौदह वचन से पढ़ते हैं, लिखा है, आज्ञाकारी बालकों के सदृश अपनी अज्ञानता के समय की पुरानी अभिलाषाओं के अनुसार आचरण मत करो, परंतु जैसे तुम्हारा बुलाने वाला पवित्र है वैसे ही तुम भी समस्त आचरण में पवित्र बनो, क्योंकि ये लिखा है, तुम पवित्र बनो क्योंकि मैं पवित्र हूं। हालेलुया। हमें पवित्रता का जीवन जीने के लिए पतरस कहता है, प्रभु का वचन हमें कहता है कि हम पवित्रता का जीवन जिएं, चाहे हम किसी भी हालात में से होकर इस संसार में गुजर रहे हों, हमें पवित्रता का जीवन जीना है। क्या मतलब, क्या पत्र, पवित्रता का मतलब क्या है? प्रभु जब कह रहा है कि पवित्र बनो, ये प्रभु यीशु मसीह के शब्द हैं, परमेश्वर के शब्द हैं। पवित्र बनो क्योंकि मैं पवित्र हूं। जब वो अपने आप को कहते हैं मैं पवित्र हूं, वो क्या कह रहे हैं अपने बारे में? वो जब अपने आप को पवित्र कहते हैं, वो कह रहे हैं वो शुद्ध हैं, उत्तम है, परफेक्ट है, वो सब चीजों से अलग है, वो सबसे अलग है। इस बात को वो कहते हैं। उस प्रकाश में हम अपने आप को देखें, मेरे बुलाने वाले, मेरे चुनने वाले के जैसा क्या मैं हूं? क्या मेरा जीवन पवित्र है वैसे जैसे मेरा बुलाने वाला पवित्र है? हमें अपने आप से पूछने की जरूरत। पवित्रता परमेश्वर की नज़र में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, बहुत मायने रखती है, क्योंकि वो खुद पवित्र है। हालेलुया। अगर हम कहते हैं कि उसने हमें चुना है, उसने हमें बुलाया है, उसने हमें अलग किया है, तो आज हमारा जीवन कैसा है? हमारा उठना, हमारा बैठना, हमारा चलना फिरना, हमारा व्यवहार, हमारी बोली, हमारे रिश्ते किस प्रकार के, कैसे हैं? क्या इनमें पवित्रता है? अगर हम कहते हैं हम चुने हुए हैं, तो आपका चुनने वाला पवित्र है, हम कैसे हैं? अगर हमारा जीवन पवित्र नहीं है, हमारे जीवन में अपवित्रता पाई जाती है, तो अपने आप में हम इस बात को गलत ठहराते देते हैं कि हम चुने हुए हैं। हम पवित्रता का जीवन जीने के लिए चुने गए हैं, क्योंकि वो खुद कहता है पवित्र बनो क्योंकि मैं पवित्र हूं। कैसे हम अपने जीवन को जीते हैं? अपने आप से पूछिए, क्या मैं पाप से नफरत करता हूं? क्या मैं पवित्र जीवन जी रहा हूं? पवित्रता परिपक्वता की पहचान है। पवित्रता आत्मिक परिपक्वता की पहचान है। हालेलुया। जब हम पवित्र जीवन जीते हैं तब हम ये दिखाते हैं कि मैं आत्मिक रीति से परिपक्वता की ओर बढ़ रहा हूँ। अपने जीवनों के बारे में हम देखें मेरा जीवन कैसे है। प्रभु के सामने मैंने कहा ढीला ढाला जीवन स्वीकार नहीं है, ग्रहण योग्य नहीं है। हम मात्र गले में क्रॉस पहनने से या घर में मसीह की फोटो या बाइबल वर्स लगाने से मसीह नहीं बनते हैं। वो आपकी मसीहियत की पहचान नहीं है। वो आपके बारे में आपकी गवाही नहीं देता कि आप कौन हैं। आपका चरित्र, आपकी बोली, आपका व्यवहार, आपके निर्णय ये दिखाते हैं कि आप मसीही हैं। जो डिसीजंस हम लेते हैं, जैसे हम जीते हैं, वो गवाही देता है हमारे बारे में कि हम कौन हैं। मात्र बाइबल वर्स लगाने से या क्रॉस पहनने से हम मसीह नहीं बनते। मसीह को पहनने से हम मसीह बनते हैं। क्या हमने मसीह को पहन लिया है? मसीह को पहनने का मतलब है उसके गुणों को, उसके चरित्र को, उसके प्रेम को, उसकी पवित्रता को क्या हमने धारण किया है? हम अपने आप से पूछ सकते हैं, देख सकते हैं कि यह मेरा जीवन कैसा है। आप क्या करते हैं जब आप अकेले होते हैं? आप क्या देखते हैं अपने फ़ोन में जब आपको कोई देख नहीं रहा होता? आप कैसे काम करते हैं जब आपके ऊपर कोई देखने वाला नहीं है? आपका व्यवहार कैसा है? क्या आप अपने शादीशुदा जीवन में वफादार हैं? इन सब बातों को हम देख सकते हैं। अगर हम अपने जीवन में किसी भी क्षेत्र में पवित्रता का जीवन नहीं जी रहे हैं, प्रभु के सामने हम आकर माफ़ी मांगे। आज भी मौका है हमारे पास उसके वापस उसके पास लौटने के लिए। आगे वो हमें सिखाता है कि परमेश्वर के भय में अपने जीवन को जिए, परमेश्वर के डर में, भय में हम अपने जीवन को जिए, तब हम आत्मिक परिपक्वता में बढ़ते जाएंगे, आत्मिक परिपक्वता में बढ़ते जाएंगे। के सत्रह में लिखा है, पर जबकि तुम हे पिता कहकर उससे प्रार्थना करते हो जो बिना पक्षपात के प्रत्येक का न्याय उसके कामों के अनुसार करता है, तो तुम पृथ्वी पर अपने रहने का समय भय सहित व्यतीत भी करो। पृथ्वी पर के अपने जीवन को डर में, उसके डर में, उसके भय में व्यतीत करो, यानी कि अपने जीवन को उसके भय में जियो।
हम उसे पिता कह के प्रार्थना करते हैं, हे परमेश्वर, हे पिता, हे प्रभु। हम उसे पिता कहते हैं और हमें एक, एक परमेश्वर के प्रति एक अलग दृष्टिकोण हम अपने मन में बना लेते हैं। वो एक बूढ़ा बाबा है, सफ़ेद दाढ़ी है, सफ़ेद कपड़े पहने हुए हैं, और हम जब जाते हैं वो हमारे सिर में ऐसे ऐसे करेगा, ओ ले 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 कोई बात नहीं। ऐसा हम, हमारी ऐसी सोच है ना परमेश्वर को लेके। पुराने नियम में लिखा है वो क्रोध करने वाला परमेश्वर भी है, और वो ये भी कहता है कि जिसने उसको अपना बेटा बेटी बनाया है वो उसको ताड़ना भी देता है। हम अपने मन में जो परमेश्वर की इमेज हमने बनाई है वो उससे कहीं अलग है, कहीं परे है। जब हम हे पिता कहकर उससे प्रार्थना करते हैं, याद रखिए वो न्याय करने वाला भी है, वो न्याय भी करेगा। क्या करेगा? न्याय भी करेगा। यहाँ पर बहुत सारे पिता हैं, अपने बच्चे जब, जब गलती करते हैं वो उनको सजा देते हैं। वो तो पवित्र परमेश्वर पिता है और महान पवित्रता उसके अंदर वास करती है, वो न्याय करेगा। प्रत्येक का न्याय उसके कामों के अनुसार करता है। कैसे हैं हमारे काम, कैसे हैं हमारे कर्म इस संसार में रहकर जिन्हें हम कर रहे हैं। याद रखिए परमेश्वर न्याय करेगा। प्रार्थना में हम सिर्फ, सिर्फ उसको एक नम्र पिता के रूप में देखते हैं और इस बात को शायद भूल जाते हैं कि वो न्याय भी करने वाला है। जब उसे पिता कहकर पुकारते, इस बात का भी ध्यान रखिए, वो न्याय भी करेगा, वो न्याय भी करेगा हमारे कामों का। इसलिए हमें अपने जीवन को उसके भय में जीना है। अब ये डर, भय का मतलब डर नहीं है। जो संसार के अंदर जो डर, जिस डर की बात हम करते हैं, ये उस, उस भय की बात नहीं हो रही है। वैसा डर नहीं जो हमें किसी, जैसे शेर से हमें जो डर लगता है, वैसे वाला डर की बात नहीं। ये आदर की बात हो रही है। हम परमेश्वर के प्रति एक भक्तिमय जीवन जिए, एक आदरपूर्ण जीवन जिए, एक श्रद्धापूर्ण जीवन जिए। ये मतलब है उसके भय में जीने का मतलब, यानी कि हम उसे अपने जीवन में उसका आदर करें, रिस्पेक्ट करें परमेश्वर पिता का, उसके आदर में उसका आदर करते हुए इस संसार के अंदर अपने जीवन को हम जिए। वो न्याय करने वाला प्रभु है। और मत्ती 12:36 में इस प्रकार लिखा हुआ है, मैं तुमसे कहता हूं कि जो निकम्मी बात मनुष्य बोलेंगे न्याय के दिन वे उसका लेखा देंगे। प्रभु यीशु मसीह के शब्द हैं। न्याय करने वाला परमेश्वर, वो पिता है, वो नम्र है, दया से भरा, वो सब चीजें, लेकिन न्याय करेगा, वो कॉम्प्रोमाइज बिल्कुल नहीं करता।
हालेलुया। मत्ती 12:36 के अनुसार वो कह रहा है कि तुम्हारे मुख से निकले हुए एक एक शब्द का तुम्हें न्याय के दिन लेखा देना पड़ेगा। हमारे शब्दों के बारे में क्या जो हम बोलते हैं, हमारे शब्दों के बारे में क्या जो हमारे मुख से निकलते हैं, कैसे हैं, वो हमें न्याय देना पड़ेगा। एक एक शब्द का वो हमसे हिसाब मांगेगा। जिस दिन हमारा सामना परमेश्वर पिता से होगा, हमें वहां पर हिसाब देना है। आपके जीवन का, मेरे जीवन का, हम सबके जीवन का एक दिन हिसाब होने वाला है। इस प्रकाश में अपने जीवन को हम जिएं तो हम आत्मिक परिपक्वता में बढ़ेंगे। बहुत सारी चीज़ें को न्याय मांगेगा, आपके समय का वो हिसाब मांगेगा, आपके समय का वो हिसाब मांगेगा। जो परमेश्वर ने हमें दिन में जो समय दिया है, जो 24 घंटे हमें मिलते हैं, कैसे हम उनको जीते हैं? क्या होगा अगर वो हमारे समय का हिसाब हमसे मांगेगा? कितना समय हम इसके ऊपर बिताते हैं, चलता रहता है, चलता रहता है, खत्म ही नहीं होता। क्या होगा अगर आपके समय का हिसाब परमेश्वर आपसे लेगा? कैसे आपने समय को इस्तेमाल किया जो परमेश्वर ने आपको इस दुनिया में दिया? न्याय करेगा वो। इसलिए सावधान हो जाइए और इस प्रकाश में अपने जीवन को जिए कि मुझे अपने जीवन का लेखा परमेश्वर को देना है। इसलिए अपने कर्मों का ध्यान रखिए, क्या करते हैं हम इस संसार में, किस प्रकार के हमारे कर्म हैं, जो कुछ हम कर रहे हैं क्या उससे परमेश्वर की महिमा हो रही है? इस बात को अपने आप से पूछिए। वहां पर कोई बहाना नहीं चलेगा, वहां पर सिर्फ परमेश्वर की चलेगी। पता नहीं क्या होगा जब आमने सामने हम खड़े होंगे, आपके मुख से, जैसे हम यहाँ पर धरती पे रहकर फट से एक बहाना निकाल लाते हैं ना, क्योंकि प्रिपेयर्ड अंदर से तैयार रहते हैं ना, एक बने हुए रखे हुए हैं, खेले हुए लोग हैं, कुछ भी बोलते अरे पता है ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि ऐसे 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 हो गया था। बहाने हमारे पास बहुत हैं। भाई लेट क्यों है, क्योंकि अरे सर पंचर हो गया था बाइक में इसलिए। हाँ भाई ड्यूटी क्यों नहीं आया दो तीन, अरे भैया हमारी जो घरवाली उसकी नानी मर गई थी। पता नहीं कितनी बार नानी मरती है और कितनी बार दादा मरते हैं। वहाँ पर ये बहाने नहीं चलेंगे, वहाँ पर न्याय होगा, हम कुछ बोल नहीं पाएंगे। हम यहाँ पर इस धरती पर जब आपको हम सबको हम समझाते हैं, बोलते हैं, यहाँ पर तो हम अपना एटीट्यूड वैसे ही बना के रखते हैं, कोई परिवर्तन नहीं। दुख होता है अंदर से, दर्द होता है अंदर से, आपकी भलाई के लिए है।
अपने जीवन को अनंतता के प्रकाश में जिए। न्याय होने वाला है, एक दिन वो आने वाला है हम सबको लेने के लिए। परमेश्वर के भय में अपने जीवन को जिए। सवाल पूछ लीजिए अपने आप से, जवाब आपको मिल जाएगा, क्योंकि अपने आप को हम जानते हैं कैसा जीवन हम जी रहे हैं। यहाँ पर खड़े होकर हम बहुत इतनी तालियां बजाते हैं, इतने चिल्लाते हैं, इतने गीत गाते हैं, सब बहुत बढ़िया, बट यहाँ से जाने के बाद के जीवन का क्या? असली मसीही जीवन चर्च में नहीं शुरू होता। असली मसीही जीवन वो नहीं है जो हम यहाँ पर दो घंटे जीते हैं। कितने घंटे? असली मसीही जीवन वो नहीं है जो हम दो घंटे यहाँ पर जीते हैं। असली मसीही जीवन वो है जो आप यहाँ से निकलने के बाद जीते हैं। यहाँ पर तो हम अपने आप को कैसे भी दिखा सकते हैं, एक अच्छा सा मुखौटा लगा के, झूठी सी स्माइल दिखा के, पवित्रता का मुखौटा पहन के। बाहर आप कैसा जीवन जीते हैं उस ओर ध्यान दीजिए। क्या हमारा जीवन परमेश्वर के भय के अनुसार जीने वाला, जिया जाने वाला जीवन है? परमेश्वर न्याय करेगा। किन चीज़ों को हम एंजॉय करते हैं बाहर, दोस्तों के साथ में किस प्रकार की बातें होती हैं, ढीला ढाला जीवन जीना छोड़ दीजिए। अपने आप को फेमस करना छोड़ दीजिए। रील्स बनाना, दुनियावी गानों पे वीडियो बनाना, इससे आपका भला नहीं होने वाला है। इससे दुनिया को ये नहीं पता चल रहा कि आप कौन हैं। इससे पता चल रहा है, दुनियावी जीवन के बारे में पता चल रहा है कि हम ढीले चरित्र के, बहुत ढीले ढाले, गंभीरता से ना जीवन जीने वाले लोग हैं, दुनियावी लोग, सस्ता जीवन जीने वाले। परमेश्वर हमें स्वर्ग में अनंत जीवन देना चाहता है। उसके प्रकाश में हम अपने जीवन को जिए, वर्तमान के जीवन को जिए, परमेश्वर के भय में अपने जीवन को जिए। आगे वो हमें याद दिलाता है उस कीमत को जो हमारे लिए चुकाई गई है। शायद एक दुनियावी तरीके से हम इस बात को उतनी गंभीरता से नहीं सोच पाएंगे, लेकिन उस ओर ध्यान दीजिए कि आपके लिए कौन सी कीमत चुकाई गई है, आपके लिए क्या किया गया है, परमेश्वर ने क्या किया है आपके लिए। क्यों वो चाहता है कि हम आत्मिक परिपक्वता, हम कैसे हम बने। देखिए, उसने आपके जीवन के लिए, जिसे हम ढीले से जीते हैं, जिसे हम बहुत ठंडे तरीके से जीते हैं, बहुत दुनियावी तरीके से जीते हैं, प्रभु ने उस जीवन को बचाने के लिए बहुत बड़ा कदम उठाया, बहुत बड़ा दुख उठाया है। उसने एक कीमत चुकाई है।
हालेलुया। ये पढ़ते हैं क्या लिखा है 18 से 21 में। सुसमाचार को वो हमें यहां पर याद दिलाता है। सुसमाचार के ऊपर मनन करें। क्या लिखा हुआ है? क्योंकि तुम जानते हो कि उस निकम्मे चाल चलन से जो तुम्हें अपने पूर्वजों से प्राप्त हुआ, तुम्हारा छुटकारा सोने या चांदी जैसी नाशवान वस्तुओं से नहीं हुआ, परंतु निर्दोष और निष्कलंक मेमने अर्थात मसीह के बहुमूल्य लहू के द्वारा हुआ है। हालेलुया। इस भाषा को इस्तेमाल क्यों कर रहा है? खरीद फरोख्त करने वाली भाषा। उस टाइम पे दासों को खरीदना और बेचने का चलन था। दासों को खरीदा जाता था, बेचा जाता था। जैसे कि यूसुफ को खरीद लिया था और ले जाके पोतीफर को बेच दिया गया था, वैसा ही इस समय पर भी दासों को खरीदना और बेचना का चलन उस समय पर था। इसलिए वो आ, कीमत की बात करता है जो तुम्हें अपने पूर्वजों से प्राप्त हुआ। किन से प्राप्त हुआ? कैसा चाल चलन? निकम्मा चाल चलन, बेकार चाल चलन पूर्वजों से प्राप्त हुआ। तुम्हारा, उससे तुम्हारा छुटकारा सोने या चांदी जैसी नाशवान वस्तुओं से नहीं हुआ। दासों को खरीदा जाता था या छुड़ाया जाता था या आजाद करवाया जाता था सोना चांदी देकर, लेकिन तुम्हें पाप की गुलामी से छुड़ाया गया है, निकाला गया है, निकम्मे चाल चलन से तुम्हें छुड़ाया गया है, तुम्हें छुटकारा दिया गया है, सोने चांदी से नहीं बल्कि किससे? निर्दोष और निष्कलंक मेमने अर्थात मसीह के बहुमूल्य लहू के द्वारा हमारा छुटकारा हुआ है। हमारे निकम्मे पापी जीवन को, मतलबी जीवन को प्रभु ने बचाया है अनुग्रह करके। सोने चांदी के द्वारा हम नहीं बचाए गए। यीशु का लहू बहा है, परमेश्वर का लहू बहा है, पवित्र और निष्कलंक लहू बहा है हम सब के जीवनों के लिए। ये कीमत चुकाई गई है आपके लिए और मेरे लिए। लेकिन कितनी बार इस हम अपने जीवन को हल्के में जीते हैं। इस जीवन के लिए एक बहुत बड़ी कीमत चुकाई गई है, लेकिन इस जीवन को हम कितना ढीले में, कितना ठंडे में, हल्के में जीते हैं। यीशु मसीह ने खुद को दिया है हमें छुड़ाने के लिए। हमारा छुटकारा हुआ है यीशु के लहू के द्वारा, यीशु के निष्कलंक और निर्दोष और बहु बहुमूल्य लहू के द्वारा हमारा छुटकारा हुआ। उसने खुद को दिया है क्रूस के ऊपर, उसने अपनी कुर्बानी दी है हम सबको छुड़ाने के लिए, हमारी आजादी के लिए। उसने क्रूस के ऊपर अपना पवित्र लहू बहाया है।
उसने खुद को दिया है। क्यों हम अपने जीवन को इतने हल्के में जीते हैं? क्यों हम अपने जीवन को इतने हल्के से देखते हैं? हमारा जीवन के लिए बहुत बड़ा बलिदान दिया गया है। जब हम ढीले में जीते हैं, अपने जीवन को पाप में जीते हैं, तब हम उस बलिदान का तिरस्कार करते हैं जो यीशु मसीह ने क्रूस पर दिया है। नकारते हैं हम उस बलिदान को जो मसीह ने हमारे लिए दिया है। कैसे हम अपने जीवन को जीते हैं, प्लीज ध्यानपूर्वक दीजिए, अपने जीवन को देखिए। उसने खुद को दिया है। वह तो सृष्टि की उत्पत्ति से पहले ही जाना गया था, परंतु तुम्हारे लिए इन दिनों में प्रकट हुआ। सृष्टि के पहले से ही वो था, और हम भी सृष्टि के पहले से ही उस, उसके हृदय में हमें चुन लिया गया था। हालेलुया। हमने पहले अध्याय एक दो वर्ष इसमें क्या देखा था? परमेश्वर पिता ने तुम्हें चुना है पूर्व ज्ञान के अनुसार। पूर्व ज्ञान के अनुसार, यानी कि हम सृष्टि के रचना से पहले हम उसके द्वारा चुन लिए गए थे। हालेलुया। उसने हमें पहले से चुन लिया था। वो देहदारी हुआ इस संसार के अंदर हमारे लिए। उसने एक देह को धारण किया हमारे लिए ताकि वो कुर्बान हो सके क्रूस के ऊपर। तुम उसके द्वारा परमेश्वर में विश्वासी हो। परमेश्वर ने उसे मृतकों में से जिलाया और महिमा दी, इसलिए तुम्हारा, इसलिए तुम्हारा विश्वास और आशा परमेश्वर पर है। हालेलुया। देखिए, चुना किसने? परमेश्वर ने। अलग परमेश्वर ने किया, बलिदान परमेश्वर ने दिया, विश्वास करने का वरदान भी उसी ने दिया। हालेलुया। हम तो कुछ करने के लायक थे ही नहीं कि हम उसके करीब जा सके। उसी ने चुना, उसी ने अलग किया, उसी ने शुद्ध किया, उसी ने अपना लहू बहाया, वही हमारे लिए मरा, और वही अपने ऊपर, खुद के ऊपर, यीशु मसीह के ऊपर विश्वास करने के लिए हमें विश्वास का वरदान देता है। हमने प्रभु को नहीं चुना। यूहन्ना की किताब में लिखा है, तुमने मुझे नहीं चुना, मैंने तुम्हें चुना है। उसने हमें चुना है। हमने कुछ किया नहीं और ना ही हम कुछ कर सकते थे, इसलिए यीशु मसीह को इस दुनिया में आना पड़ा। ये सब आपके जीवन को, मेरे जीवन को बचाने के लिए किया गया है।
इस बात को अपने बार-बार अपने, अपने आप को याद दिलाना है। अपने आप को याद दिलाइए दिन प्रतिदिन कि मेरे जीवन के लिए कोई मरा है, मेरे जीवन के लिए किसी ने अपनी जान कुर्बान की है, मेरे जीवन के लिए किसी ने अपमान सहा है। उसे नंगा किया गया था क्रूस के ऊपर, उसको अपमानित किया गया था प्रभु यीशु मसीह को, उसके मुंह पे घुसे मारे गए थे, उसके मुंह पे थूका गया था, उसे नंगा किया गया था, उसकी पीठ पर कोड़े मारे गए थे, उसे घसीटा गया था। स्वर्ग का प्रभु एक लकड़ी के ऊपर टंगाया गया था। स्वर्ग में रहने वाला परमेश्वर, इस सृष्टिकर्ता, इस सृष्टि को बनाने वाला प्रभु एक पत्थर की कब्र में रहा था। ये सब उसने किया सिर्फ और सिर्फ हमारे लिए। ये कीमत चुकाई गई है आपके और मेरे जीवन के लिए। हम जब इस बलिदान की ओर, प्रभु के इस महान कार्य की ओर अपने, अपने मन, अपने ध्यान को हम लगा के रखेंगे, तब हम पवित्र जीवन जी सकेंगे, तब हम उसके भय में जीवन जी सकेंगे, तब हम आत्मिक परिपक्वता में बढ़ सकेंगे। हालेलुया। अपने जीवन को हल्के में मत लीजिए। हम आपसी, हम में आपसी प्रेम हो, आपस में हम प्रेम करें, हमारे बीच में फूट ना हो, हमारे बीच में, आ, लड़ाई झगड़े ना हो बाहरी सांसारिक लोगों के जैसे। अगर हम प्रभु के प्रेम को समझते हैं कि कैसे उसने मुझे चुना है, कैसे उसने मुझे अलग किया है, कैसे उसने मुझसे प्रेम किया है, हालेलुया, तब हमें दूसरों से प्रेम करने में भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अगर आप उस संबंध की गंभीरता को समझते हैं, अगर हम उस रिलेशनशिप की जो प्रभु और हमारे बीच में है, उस संबंध की गंभीरता को अगर हम समझते हैं, आपको ना तो किसी से प्रेम करने में दिक्कत होगी और ना किसी को क्षमा करने में दिक्कत होगी। हम दूसरों से प्रेम नहीं करते हैं, निंदा करते हैं, गुस्सा करते हैं, नफरत करते हैं, इसका मतलब हमने पर-, परमेश्वर के प्रेम को समझा नहीं है, परमेश्वर के प्रेम को जाना नहीं है, हमने उस संबंध की गंभीरता को समझा ही नहीं है, ध्यान ही नहीं दिया है हमने। अगर आप उस संबंध की, आ, गरिमा को जानते हैं जो परमेश्वर ने हमारे साथ स्थापित किया है, हालेलुया, आप सबसे प्रेम करेंगे, सबको क्षमा करेंगे। हालेलुया। हमारे बीच में कोई ऊंच नीच भेदभाव नहीं होना चाहिए।
एक आपसी प्रेम आत्मिक परिपक्वता की पहचान है। हमें आपस में प्रेम बनाकर रखना है। हालेलुया। आपस में हम प्रेम करें क्योंकि प्रेम परमेश्वर से है और यही प्रेम ही प्रभु के बलिदान का आधार है। वो हमसे प्रेम करता है, इसलिए इस संसार के अंदर वो हमें बचाने के लिए आया। हालेलुया। और आगे बढ़ते हैं। लिखा हुआ है 22 में, आ, अपने आपसी प्रेम आ, हमारे मध्य होना चाहिए। 22 में, जबकि तुमने भाईचारे के निष्कपट प्रेम के लिए सत्य का पालन करके अपनी आत्मा को पवित्र किया है, तो हृदय की सच्ची लगन के साथ एक दूसरे से प्रेम करो। हृदय की सच्ची लगन के साथ, सच्चाई हो हमारे प्रेम में, दिखावटी नहीं, सच्चाई हो हमारे प्रेम में। हालेलुया। प्रभु के प्रेम की गंभीरता को देखिए, हमें पता चलेगा कैसा प्रेम हमें आपस में करना चाहिए। क्योंकि तुमने नाशवान नहीं अविनाशी बीज से, अर्थात परमेश्वर के जीवित तथा अटल वचन के द्वारा नया जन्म प्राप्त किया है। क्योंकि सब प्राणी घास के सदृश हैं और उनकी शोभा घास के फूल के सदृश है। घास सूख जाती है, फूल झड़ जाता है, परंतु प्रभु का वचन युगानुयुग स्थिर रहता है। और यही वह वचन है जिसका सुसमाचार तुम्हें सुनाया गया था। हालेलुया। आपसी प्रेम हमारे मध्य होना चाहिए। पांचवी बात हमें सिखाता है कि परमेश्वर के वचन के प्रति हमारे अंदर भूख होनी चाहिए। प्रभु के वचन के प्रति हमारे अंदर एक तड़प, एक भूख होनी चाहिए। क्या लिखा हुआ है दो का एक में, इसलिए सब प्रकार का बैर भाव, छल और पाखंड, द्वेष और सब प्रकार की निंदा को दूर रखकर नवजात शिशुओं के समान शुद्ध आत्मिक दूध के लिए ललायित रहो, जिससे कि तुम उद्धार में बढ़ते जाओ, क्योंकि तुमने प्रभु की कृपा का स्वाद चख लिया है। हालेलुया। वचन के प्रति हमारे अंदर भूख होनी चाहिए, तड़प होनी चाहिए। एक छोटा बच्चा देखते हैं आप, नवजात शिशु, तो जो अभी पैदा हुआ है, ऐसा बच्चा, उसको, उसको तृप्ति किसी और चीज से नहीं मिलती, उसको दूध ही चाहिए। वो ये नहीं देखता कि उसकी मम्मी ने रूम में कैसा पोस्टर लगा रखा है, कैसी सीनरी लगा रखी है। वो ये नहीं देखता कि किस, कैसे कैसे खिलौने मेरे लिए लाए गए हैं। वो ये नहीं देखता कि मेरे लिए क्या क्या इंतजाम यहाँ पे किया गया है। उसको सिर्फ दूध चाहिए, उसको सिर्फ दूध चाहिए। उस दूध से ही उसकी तृप्ति होगी। और जब उसे दूध मिल जाता है वो शांत हो जाता है। और जब तक उसे दूध ना दो, उसको कुछ भी दो, वो शांत नहीं होता। यही भूख हमारे अंदर प्रभु के वचन के प्रति होनी चाहिए। यही भूख, यही तड़प परमेश्वर के वचन के प्रति हमारे अंदर होनी चाहिए। हालेलुया। क्या हम प्रभु का वचन पढ़ते हैं? क्या हम बाइबल पढ़ते हैं? अपने आप से हम सवाल पूछ सकते हैं। हालेलुया। क्योंकि तुमने प्रभु की कृपा का स्वाद चख लिया, तुमने जान लिया कि वो कितना अद्भुत है, कितना अद्भुत है वो। क्या हम उस अद्भुत प्रभु के शब्दों को सुनना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं? क्या हम वचन को पढ़ते हैं? बाइबल हमारे घरों में, सबके घरों में होगी। आजकल तो ऑनलाइन भी मिल जाती है, फ़ोन में भी डाउनलोड कर लेते हैं। घर में है बाइबल, फ़ोन में, लेकिन बात ये है क्या हम उसे पढ़ते हैं? क्या हमें, हमारे अंदर प्रभु के वचन के प्रति भूख है? वचन पढ़िए। और ये हमारी कलीसिया की सबसे बड़ी ज़रूरत है, हमारी नहीं दुनिया भर की सबकी ज़रूरत है वचन पढ़ना। कितना समय, 24 घंटे हमें मिलते हैं, हम किन किन चीज़ों में लगाते हैं, काम करते हैं, रोटी खानी है, कमाना है, मेहनत करते हैं, सब चीज़ें, लेकिन आप अपनी आत्मा के लिए क्या कर रहे हैं? आत्मा की तृप्ति रोटी से नहीं होती है, आत्मा की तृप्ति प्रभु के वचन से ही होती है। क्या हम वचन पढ़ते हैं? प्रभु का वचन हमारे हाथों में है और इसके पीछे ये बहुत आसानी से हमें नहीं मिला, इसके लिए बहुत खून बहाया है लोगों ने, इसके लिए बहुत अपनी पूरी ज़िंदगी भर मेहनत की है लोगों ने। जो वचन आपके हाथों में अनुवादित होकर आया है, इस वचन को अनुवाद होने में बहुत समय लगा है और जिन्होंने इसे किया है उन्होंने इसे देखा भी नहीं, अपना पूरा जीवन इसके ऊपर लगा दिया, लेकिन इसे पूरा होता हुआ नहीं देख पाए क्योंकि उससे पहले वो उनकी मृत्यु हो चुकी थी। इस बाइबल को हमारी भाषा में हम तक पहुंचाने के लिए बहुत से लोगों ने अपनी कुर्बानी दी है। विलियम टिंडेल जैसे लोगों ने अपनी जान की कुर्बानी दे दी, उनको मार दिया गया। वो सिर्फ इस, इसलिए शहीद हुए, पता है, सिर्फ इसलिए क्योंकि उन्होंने बाइबल को ग्रीक से इंग्लिश में ट्रांसलेट किया था, यूनानी भाषा से इंग्लिश में बाइबल को ट्रांसलेट किया था। इसलिए विलियम टिंडेल नाम के एक प्रभु के दास को जिंदा जला के मार दिया गया।
इसके पीछे बहुत सारी कुर्बानियां हैं। सबसे पहले ये प्रभु का वचन है, इसलिए हमें इसे पढ़ना चाहिए। इसके लिए बहुत सारी कुर्बानियां दी गई हैं, बहुत ज़्यादा खून बहाया गया है, इसलिए हम इसकी, इसे पढ़ना चाहिए, इसे आदर दीजिए। आइए हम खड़े हो जाएं अपनी जगह पे।